ग्रीष्मा वेकरिया का एक तरफा प्यार में पागल फैनिल ने चाकू से गला रेत कर मौत के घाट उतार दिया था। एक तरफ इस घटना को लेकर राज्य में हलचल मच गई है, जबकि दूसरी तरफ कानून व्यवस्था को लेकर पुलिस पर सवाल खड़े उठने लगे हैं। इस घटना के बाद सूरत पुलिस एक्शन मोड में आ गई है। खास तौर से असामाजिक तत्व, गैर कानूनी तरीकों से हथियार रखने वालों के खिलाफ ड्राइव चला रही है। पुलिस कमिश्नर के मार्गदर्शन में स्पेशल ड्राइव शुरू की गई है, जिसके तहत शहर के अलग अलग विस्तारों में से रैम्बो छुरे, तलवार सहित सैकड़ों घातक हथियार जब्त किए गए और 400 से ज़्यादा के खिलाफ केस दर्ज किया गया। मिली हुई जानकारी के मुताबिक शहर के अलग अलग थाना अंतर्गत स्पेशल ड्राइव शुरू की गई है। खास असामाजिक तत्वों पर शिकंजा कसने के लिए ये ड्राइव शुरू की गई है। पिछले एक सप्ताह से शुरू की गई ड्राइव के दौरान पुलिस ने अलग अलग विस्तारों में से असामाजिक तत्वों के पास से रैम्बो छुरे, तलवार, चाकू, कोयता सहित घातक हथियार जब्त किए हैं। इसके अलावा चार सौ पचहत्तर पियक्कड़ों को पकड़ा है। शहर के विभिन्न विस्तारों में चल रहे उनासी कपल बॉक्स बंद कराए गए हैं। पुलिस द्वारा शंकास्पद लोगों की जांच, वाहन चेकिंग के दौरान ये हथियार बरामद किए गए हैं। इसके अलावा 402 लोगों के खिलाफ केस दर्ज कर कानूनी कार्यवाही की गई है। इतना ही नहीं, ये जानकारी सामने आई है कि जब्त किए गए हथियारों में से सबसे ज़्यादा हथियार लिंबायत, उधना, पांडेसरा विस्तारों में से ही मिले हैं। शहर के विभिन्न थाना क्षेत्रों में पीआई सहित पुलिस कर्मचारी स्पेशल ड्राइव चला रहे हैं। इसके साथ साथ foot patrolling, bike patrolling, cycle PCR van में पेट्रोलिंग की जा रही है। आगे भी ये ड्राइव जारी रहेगी। खास तौर से असामाजिक तत्वों पर शिकंजा कसने और शहर को शांत बनाने के लिए पुलिस प्रयास कर रही है। पुलिस कमिश्नर अजय तोमर ने कहा है कि सूरत एक शांत शहर है। शहर की शांति हमेशा बरकरार रहे, यही हमारा मकसद है। इसीलिए असामाजिक तत्व और गुंडा तत्वों के खिलाफ पुलिस द्वारा एक अभियान चलाया गया है, जिसमें संबंधित पुलिस थाने के पीआई सहित पूरा स्टाफ चेकिंग में जुटा है। शंकास्पदों पर खास नजर रखी जा रही है। अवैध रूप से चलने वाले लारी गल्ले बंद कराए जा रहे हैं। देर रात को सड़कों पर शंकास्पद रूप में दिखाई देने वाले पर कार्यवाही की जाएगी। पुलिस द्वारा पेट्रोलिंग लगातार जारी रहेगी। असामाजिक तत्वों के खिलाफ कार्यवाही के लिए पुलिस कटिबद्ध है। गीत भाटिया के साथ परवीन पठान की रिपोर्ट, SAMACHar INDIA NEWS, सूरत।